Project management, that is an important topic. इसके अंदर जो प्रोजेक्ट है, it is different from manufacturing के बाकी जो उसमें uh, वो हैं, uh, जिसको हम कहते हैं सिस्टम्स जो हैं, uh, उनसे ये बिल्कुल डिफरेंट होता है। प्रोजेक्ट बेसिकली क्या है, it is usually single unit. Each project different होता है, uh, ये नहीं होता कि वो हम उसको ही रिपीट करें। इवन दो अगर फॉर एग्जांपल हम कॉलोनी के अंदर घर बना रहे हैं और हमने पंद्रह घर का डिसाइड किया, जैसे अस्करी इधर लाहौर के अंदर है हाउसिंग सोसाइटीज़, तो उसके अंदर एक ही किस्म के घर पचास साठ बनाए जाते हैं। तो उसके अंदर हर घर को फिर हम प्रोजेक्ट नहीं कंसिडर करते क्योंकि प्रोजेक्ट यूनिक होता है। तो हम इन पचास जो हम घर बना रहे हैं वो फिर हमारा प्रोजेक्ट बन जाता है and not individual house. Otherwise अगर वैसे हाउस कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है तो हर individual house is a project, तो वो सिंगल यूनिट कंसिडर होता है, यूनिक यूनिट कंसिडर होता है। इसके अंदर कई रिलेटेड एक्टिविटीज़ होती हैं जो कि एक दूसरे पर डिपेंड कर रही होती हैं, एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड होती हैं। इट्स का production planning is extremely difficult as well as inventory control is extremely difficult. ये वो जो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर इन्वेंट्री कंट्रोल होता है उसका बेसिस के ऊपर यहाँ वो वाला सिस्टम नहीं चल सकता। इक्विपमेंट जो है वो जनरल पर्पज़ होती है, बट जो वर्कर्स हैं वो हाईली स्किल्ड वर्कर्स होते हैं, क्योंकि हर बार यूनिक प्रोजेक्ट बनाया जा रहा होता है तो उसके लिए स्किल्ड वर्कर चाहिए जो कि उसमें परफॉर्म कर सके। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के अंदर तीन फेजेस होते हैं। One is the planning phase, जहाँ गोल सेटिंग होते हैं, प्रोजेक्ट डिफाइन किया जाता है, टीम ऑर्गेनाइज की जाती है कि उसका क्या रोल होगा टीम का। Then is scheduling. It is basically जो वर्कर्स हैं, पीपल हैं, uh, पैसा और सप्लाईज हैं, उनको ईच एक्टिविटी के साथ रिलेट किया जाता है स्पेसिफिक एक्टिविटीज़ के साथ। अब एक्टिविटी को हम किस चीज़ को कंसिडर करते हैं जिसका एक क्लियर कट स्टार्टिंग पॉइंट हो और क्लियर कट फिनिश पॉइंट हो, तो उसको हम कहते हैं कि ये एक एक्टिविटी है, इसके एक्टिविटी को कंप्लीट करने के लिए कितने लोग चाहिए। फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि जी ये वॉल बनानी है, now that is an activity, ये पूरी वॉल कंप्लीट करनी है, उसका स्टार्ट भी है।
और उसके फिनिश भी है। तो उसके लिए हमें कितने वर्कर चाहिए, कितना मटेरियल चाहिए, कितना पैसा चाहिए, ये सब उसके साथ हम अटैच कर सकते हैं। और ये सारी एक्टिविटीज़ एक दूसरे के साथ अटैच होती हैं। फॉर एग्जांपल वॉल नहीं बनेगी तो फिर छत नहीं डल सकती, तो इसलिए ये इंटर रिलेटेड हैं कि वॉल पहले बनेगी, छत बाद में डलेगी। तो प्रोजेक्ट के अंदर इसी तरह कई एक्टिविटीज़ होती हैं जो कि इस तरह उनका रिलेशनशिप होता है। Then there is controlling phase, और इसके अंदर हम मॉनिटर करते हैं रिसोर्सेज को, कॉस्ट कैलकुलेट करते हैं कि कहीं हम बहुत ज़्यादा एक्सीड तो नहीं कर गए, क्वालिटी का होता है कि किस तरह का जा रहा है, बजट के अकॉर्डिंगली हम जा रहे हैं कि नहीं। तो ये अगर कोई इश्यूज होते हैं तो फिर प्लान को रिवाइज़ किया जाता है और फिर कहा जा देखा जाता है कि टाइम ज़्यादा लग रहा है तो उसके अंदर हम कौन सी एक्टिविटीज़ हैं उसके अंदर हम रिसोर्सेज ज़्यादा लगा दें सो that project का टाइम हम रिड्यूस कर सकें। तो ये सब चीज़ें फिर कंट्रोलिंग के अंदर आती हैं और उसके बेसिस के ऊपर फिर हम इस प्रोजेक्ट को मॉनिटर कर कर इसकी कंप्लीशन की तरफ लेकर जाते हैं।